दोस्तों, जस्ट अभी अभी कुछ देर पहले मार्केट से काफी बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है। एक कंपनी ने यहाँ पे फाइव इस टू फाइव के रेशियो से stock bonus अनाउंस कर दिया है और साथ ही साथ में वन इस टू टेन के रेशियो से stock split अनाउंसमेंट भी निकल करके आ रहा है, उसे भी इसी वीडियो के अंदर मैं कवर करूंगा। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इस स्टॉक का नाम बता देने से पहले मैं आप लोगों को इस स्टॉक के कुछ और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन के बारे में बता देता हूं। तो इस कंपनी ने जो है लास्ट वन ईयर के अंदर में अपने इन्वेस्टर्स को 190% के रिटर्न्स दे दिए हैं, जो कि पिछले एक साल के हिसाब से काफी ज्यादा अच्छे रिटर्न्स हैं। एंड इस कंपनी का जो शेयर प्राइस है 194 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी की जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो सिर्फ और सिर्फ 77.8 करोड़ रुपीस की है, जो कि इसे एक माइक्रो कैप कंपनी बना देता है। इस स्टॉक का जो पीई रेशियो है वो 124 का है, तो कहीं ना कहीं देखा जाए ये कंपनी का शेयर अभी काफी ज्यादा ओवर वैल्यूड है। बुक वैल्यू स्टॉक की 31 रुपीस की है। कंपनी का जो Dividend यील्ड है वो 0% का है। इस कंपनी का जो आर ओ सी ई यानी कि रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है वो 11.2% का है, जो कि एवरेज से कम है। और वहीं जो कंपनी का आर ओ ई यानी कि रिटर्न ऑन इक्विटी है वो एवरेज से काफी ज्यादा कम है, सिर्फ 8.15% का है। तो फाइनेंशियली कंपनी जितना ग्रो कर सकती है, जितना एक्सपोनेंशियल ग्रोथ रिपोर्ट कर सकती है, उतना अभी फिलहाल कंपनी नहीं कर पा रही है। फेस वैल्यू स्टॉक की टेन रुपीस की है और कंपनी का जो डेट टू इक्विटी रेशियो है वो 0.60 का है। तो कंपनी के ऊपर में डेट भी ठीक ठाक मौजूद है, ना ही कम है और ना ही ज्यादा है, एक मॉडरेट डेट कंपनी के ऊपर में मौजूद है। अगर एक बार ही हम कंपनी के फाइनेंशियल्स की बात करें, सिंपली लास्ट वन ईयर के डेटा को हम लोग कंपेयर कर लेते हैं। सबसे पहले कंपनी की सेल्स की बात करते हैं, जहां पे 2022 के अंदर में कंपनी की सेल्स 15.91 करोड़ रुपीस की थी, वहीं 2023 के अंदर में ये बढ़ करके 25.64 करोड़ रुपीस पे आ चुकी है। तो लास्ट वन ईयर के अंदर में नो डाउट कंपनी की सेल्स के अंदर हमें एक एक्सपोनेंशियल ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिल ही रहा है। बट अगर आप अभी का देखेंगे, यानी कि अभी जो फाइनेंशियल ईयर चल रहा है, जो कि अभी इसी मार्च के महीने में एंड होगा, इसके अंदर अभी तक कंपनी ऑलरेडी 33.05 करोड़ की सेल कर चुकी है, जो कि आप कह सकते हैं उतना अच्छा ग्रोथ यहाँ पे नहीं है। मतलब ग्रोथ तो ठीक है, बट लास्ट ईयर के कंपेरिजन में उतना ज्यादा ग्रो कंपनी ने यहाँ पे नहीं किया है। अगर हम लोग कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें, 2022 के अंदर में कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट था 0.86 करोड़ रुपीस का, जो कि 2023 के अंदर में बढ़ करके 1.26 करोड़ रुपीस पे आ चुका है। तो 2022 से लेकर के 2023 ये जो वन ईयर का गैप है, इसके अंदर सेल्स के साथ साथ ऑपरेटिंग प्रॉफिट पे भी हमें काफी एक्सपोनेंशियल ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिला था। बट अगर आप अभी टीटीएम देखेंगे तो इसके अंदर जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट अभी तक कंपनी कर रही है वो 1.57 करोड़ रुपीस का है। तो 2023 से लेकर के 2024 का जो एक साल है, इसके अंदर हमें ग्रोथ उतना तेजी से होता हुआ नहीं देखने को मिला।
अगर हम लोग कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो 2022 के अंदर में कंपनी का नेट प्रॉफिट 0.30 करोड़ रुपीस का था, जो कि 2023 के अंदर में बढ़ करके 0.44 करोड़ रुपीस पे आ चुका था। तो यहाँ पे लास्ट वन ईयर के अंदर में 2022 से 2023 के अंदर में हमें नेट प्रॉफिट में ठीक ठाक ग्रोथ देखने को मिला। अगर आप ये 2024 को भी कंसिडर करते हैं, ऑलरेडी कंपनी 0.63 करोड़ रुपीस का नेट प्रॉफिट कर चुकी है, जो कि आप कह सकते हैं एक डिसेंट ग्रोथ हमें देखने को मिल जाता है। ऑल ओवर कंपनी के फाइनेंशियल्स की बात करें, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे डेफिनेटली हमें एक अच्छा ग्रोथ कंसिस्टेंटली देखने को मिल रहा है, जो कि काफी अच्छी बात है। एक बार अगर हम इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की बात करें तो हमारे पास में दिसंबर 2023 वाले क्वार्टर का लास्ट डेटा मौजूद है, जिसके अकॉर्डिंग प्रमोटर्स के पास में इस कंपनी का 66.75% का स्टेक है और बाकी का जो 33.24% का स्टेक है वो पब्लिक यानी कि रिटेल इन्वेस्टर्स के पास में मौजूद है। अब शेयर होल्डिंग पैटर्न्स हमें एवरेज देखने को मिल जाते हैं। बीच में अगर आप देखेंगे 2023 जून तक प्रमोटर्स के पास में कंपनी का 70% स्टेक था, तो प्रमोटर्स ने यहाँ पे अपने शेयर्स को सेल किया है। अभी जो जनवरी वाले क्वार्टर का क्वार्टर, ये जो क्वार्टर फोर है, इसका जो डेटा आता है शेयर होल्डिंग पैटर्न्स का, अगर उसके अंदर वापस से प्रमोटर्स की होल्डिंग आपको इंक्रीज होती हुई देखने को मिली तो डेफिनेटली आप देन इन्हें एक अच्छे शेयर होल्डिंग पैटर्न्स कह सकते हैं। अभी फिलहाल इस डेटाबेस के हिसाब से हमें शेयर होल्डिंग पैटर्न्स यहाँ पे एवरेज देखने को मिल जाते हैं। अब अगर हम बात करें इस कंपनी के शेयर के नाम की, तो कंपनी का नाम है निधि ग्रेनाइट्स लिमिटेड और कंपनी का जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का कोड है वो है 512103। अगर हम कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस कर दिया है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ बोनस मिलेगा। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो दो शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। आप इसको फाइव इस टू फाइव का बोनस रेशियो भी कह सकते हैं। बेसिकली आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो उतने ही शेयर्स का आपको बोनस दिया जाएगा। इन शॉर्ट आपके जितने भी शेयर्स होंगे वो सभी के सभी यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड जैसे कि मैंने आपको बताया ये एकदम लेटेस्ट अनाउंसमेंट है, इसी चलते इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है। जैसे ही अनाउंसमेंट आएगा मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अब ये तो हो गई बोनस अनाउंसमेंट की बात। आ जाते हैं, बात कर लेते हैं स्टॉक स्प्लिट अनाउंसमेंट की। तो इस कंपनी ने जो है लास्ट वन ईयर के अंदर में अपने इन्वेस्टर्स को 115% के रिटर्न्स दे दिए हैं, जो कि पिछले एक साल के हिसाब से डेफिनेटली काफी अच्छे रिटर्न्स हैं। एंड इस कंपनी का जो शेयर प्राइस है 186 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी की जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है 203 करोड़ रुपीस की है। अगेन ये भी एक माइक्रो कैप कंपनी है। एंड इस स्टॉक का जो पीई रेशियो है वो का है। कहीं ना कहीं ये कंपनी का शेयर अभी आपको एक फेयर वैल्यूएशन के ऊपर में मिल जाता है। बुक वैल्यू स्टॉक की 59.7 रुपीस की है। इस कंपनी का भी डिविडेंड यील्ड तो जीरो परसेंट का ही है। बाकी कंपनी का जो आर ओ सी ई यानी कि रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है, ये हमें एवरेज देखने को मिल जाता है 16.3 परसेंट का है। और वहीं जो R O E return on equity है, ये भी लगभग एवरेज से थोड़ा कम है, बाकी इसे एवरेज ही कंसिडर करा जा सकता है ट्वेल्व परसेंट का है। फेस वैल्यू स्टॉक की टेन रुपीस की है और कंपनी की जो सबसे पॉजिटिव बात है वो ये है कि ये कंपनी का जो डेट टू इक्विटी रेशियो है वो जीरो का है, मतलब कंपनी पूरी तरीके से डेट फ्री है, कंपनी के ऊपर में एक भी रुपए का कर्ज यहाँ पे मौजूद नहीं है। अगर हम लोग इस कंपनी के फाइनेंशियल्स की बात करें, सिंपली लास्ट वन ईयर के डेटा को हम लोग यहाँ पे कंपेयर करेंगे। सबसे पहले कंपनी की सेल्स की बात करते हैं, जहां पे 2022 के अंदर में कंपनी की सेल्स सिर्फ और सिर्फ 12 करोड़ रुपए की थी, वहीं 2023 के अंदर में ये बढ़ करके 107 करोड़ रुपीस पे आ चुकी है। और अभी ये जो 2024 वाला फाइनेंशियल ईयर अभी चल रहा है, जो कि इसी मंथ मार्च के अंदर में एंड होगा, इसके अंदर ऑलरेडी अभी तक कंपनी जो है 179 करोड़ रुपीस की सेल्स कर चुकी है। तो कहीं ना कहीं अगर आप कंपनी की सेल्स को देखते हैं, definitely year on year basis पे हमें एक काफी अच्छा ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिला है। बट 2022 से पहले और इवन 2021 से पहले ये कंपनी 400 करोड़, 500 करोड़, इवन 700 करोड़ तक की भी सेल्स कर चुकी है। तो कहीं ना कहीं अभी कंपनी का जो सेल्स का नंबर है हमें एज कंपेरेटिवली कम देखने को मिलता है। अगर हम लोग कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें, 2022 के अंदर में 1 करोड़ रुपीस का ऑपरेटिंग प्रॉफिट था, उसके नेक्स्ट ईयर 2023 के अंदर में 7 करोड़ पे आया, तो यहाँ पे हमें जंप काफी अच्छा देखने को मिला। और अभी का जो एक करंट फाइनेंशियल ईयर चल रहा है, जो कि अभी मार्च के अंदर में एंड होगा, इसके अंदर में कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है अभी तक 4 करोड़ रुपीस पे आ चुका है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए कंपनी की सेल्स आपको ऑलमोस्ट यहाँ पे डबल होती हुई देखने को मिली है, बट दूसरी तरफ कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो आपको डिक्लाइन होता हुआ देखने को मिला है। एंड अगर एक चीज मैं आपको सच बताऊं, आपको यहाँ पे फाइनेंशियल्स देख करके चीज ऑटोमेटिकली पता लग जाएगी, कंपनी के फाइनेंशियल्स बिल्कुल भी यहाँ पे स्टेबल नहीं है। किसी साल एकदम ही कंपनी की सेल्स बूम कर जाती है, अगले ही साल एकदम सेल्स ठप पड़ जाती है। साथ ही साथ में आप ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी देखेंगे, किसी साल तो माइनस फिफ्टी फिफ्टी करोड़ रुपीस का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, यानी कि ऑपरेटिंग लॉस है, और किसी साल सिर्फ 1 करोड़ और किसी साल 10, 12, 15 करोड़ तक का कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट कर रही है। कहीं ना कहीं काफी ज्यादा अनस्टेबल यहाँ पे कंपनी के फाइनेंशियल्स हमें नजर आते हैं। अगर हम लोग कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें, 2022 के अंदर में 67 करोड़ रुपीस का नेट प्रॉफिट किया था कंपनी ने। जी हाँ, सेल्स थी 12 करोड़ की और नेट प्रॉफिट था 67 करोड़ रुपीस का, और प्रॉफिट बिफोर टैक्स था 102 करोड़ रुपीस का, बिकॉज यहाँ पे कंपनी को अदर इनकम आई थी ये 102 करोड़ रुपए की। तो कहीं ना कहीं देखा जाए, जैसे कि मैंने आपको बताया, फाइनेंशियल्स काफी ज्यादा अनस्टेबल है। अभी की बात करें नेक्स्ट ईयर उसके 2023 के अंदर में नेट प्रॉफिट था 7 करोड़ और अभी वाला जो करंट ईयर है इसके अंदर में 10 करोड़ का नेट प्रॉफिट कंपनी ऑलरेडी कर चुकी है। कहीं ना कहीं देखा जाए, दोबारा से कहता हूं, फाइनेंशियल्स काफी ज्यादा अनस्टेबल है। आ जाते हैं, बात कर लेते हैं इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की। हमारे पास में दिसंबर 2023 वाले क्वार्टर का लास्ट डेटा मौजूद है, जिसके अकॉर्डिंग प्रमोटर्स के पास में कंपनी का 89.60% का स्टेक है और बाकी का जो 10.39% का स्टेक है वो पब्लिक यानी कि रिटेल इन्वेस्टर्स के पास में मौजूद है। शेयर होल्डिंग पैटर्न्स डेफिनेटली काफी अच्छे हमें देखने को मिल जाते हैं, बिकॉज यहाँ पे अगर आप देखेंगे लगभग 2022 जून वाले क्वार्टर तक यहाँ पे प्रमोटर्स की जो होल्डिंग थी वो 53% की थी, जिसको प्रमोटर्स बढ़ाते बढ़ाते काफी ऊपर लेकर के आ चुके हैं। कहीं ना कहीं शेयर होल्डिंग पैटर्न्स आप कह सकते हैं अच्छे हैं। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं स्टॉक के नाम की। तो कंपनी का नाम है धात्री उद्योग लिमिटेड। धात्री उद्योग का जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का कोड है वो है 540080। अगर हम लोग कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है वन इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में 10 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे 10-10 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड अब फाइनली कंपनी ने stock split को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस कर दी है, जो कि ट्वेंटी एट्थ ऑफ मार्च की रहने वाली है। तो अगर आपको इस कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको इसके stock split का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको इस कंपनी के शेयर को उसकी एक्स डेट यानी कि 28 मार्च से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा। प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बिकॉज फिनोमीडिया के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.